श्री श्रिवाय नमस्तु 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 शंकर कह रहा है माहुमा से मापारवती से मेरा महेश कह रहा है मेरा बाबा भोलेनात मेरा बाबा विश्वनात मेरा तरकाल दर्शी कैलाशी अभिनाशी कह रहा है एक बीला एक बेल जो मुझे समर्पित करता है और समर्पित करने के बाद उस बेल की मात्वता देखिए जो बैसाक महिने में बाबा शंकर को जो चड़ाया जाता है और हजार अश्मक यग्यका पुन्य फलम प्राप्त कर लेते हैं मात्रिक फल चड़ाता है ए पारवती संसार का मनुष्य जब मुझे वो बेल पत्तर समर्पित करता है पारवती वो फल जो मुझे चड़ता है फिर में बहले नर्वदा के जलसी निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूं फिर चाहे में गंगा के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूं चाहे फिर में यमना के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूं चाहे मंदाकनी के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूं ए पारवती फिर जो भी शिवलिंग पर वो बेल समर्पित ह वह बेल उठाकर जीव अपने कारे में महात्वता जानेंके अब उस बैल को जो बैंस के महिने में या जाता है वी एक ड्रयक्त सेखनेज में युट माज़ा कि घ्रारी पूरा बैसाक के बाद में अगला जो महिना आए उस महिने के अंदर उस फल के अंदर का गुर्दा निकाल कर उसको सुखा लीजिए और सुखा कर जिस व्यक्ति को पत्थरी की बिमारी हो और जिस व्यक्ति को पेट में बहुत भोजन पच्ता ही नहीं है पूरा शरीर पाचन किरिया बेकार हो गई उस व्यक्ति को केवल साथ दिन तक शंकर पर चड़ा हुआ वो बेल पत्र प्रदान कर दीजिए पत्थरी भी बाहर और पाचन किरिया भी ठीए जिंदगी भार तकलीफ नहीं उस वेसाक अब मंदार का जो पुष्प होता है आकड़े का फूल होता है सफेद कलर का भी होता है और गुलावी कलर का भी होता है देखा है आप लोग ने बोलो जम के बोलो देखा है ना गुलावी कलर का जो पुष्प होता है वो आप मंदार का आकड़े का जो गुलावी कलर का पु फूल नीला कलर का फूल देख रहे होंगे जो नीला कलर का जो पुश्प होता है गुलावी कलर का जो आकड़े का फूल होता है प्रयास करना जब किसी विशम परिस्थिती में फस गए विशम परिस्थिती जब आपको लग रहा है कि मुझे बहुत भए लग रहा है कुछ बुरा होने वाला आपको लग रहा है आज मेरी उल्टी आँख बहुत फढ़क रही है कुछ गरबढ होने वाला आपको लग रहा है मेरी सीधी सुन्दरी वाली जगा पर इस पर्श करकर शिवलिंग पर आप चड़ा दीजिए आपकी विशम परिस्थिती केसी भी होगी वो रस्ता बना कर बाहर निकल जाएगा आपको फसना नहीं परिशान मंदार आकर सफेद आंकड़े का पुष्पवी भगवान शिव को समर्पित हो कर जिसे यह अगा प्रेले के फल का गुर्दा बेल का जो फल होता है बेल पत्तरी का फल उसका जिसे गुर्दा उसके अंदर का जो भाग होता है बेल का उगुर्दा उसको अगनी में जलाकर उसकी भस्म तयार करकर चान कर चान कर जब जब आपकी यहां विद्वान ब्रहमन शिवजी का अभिशेक कराते हैं पूजन कराते हैं तो उसमें लिखते हैं पूजन के साहित्य में बेल पत्री धतूरा दुर्वा ये उसमें नीचे लिखेंगे भस्म लिखते की नहीं लिखते हैं ना भस्म अभिशेक में चाहिए रहते हैं तब उस भस्म का थोड़ा सा भी भाग आप अगर शिव को समर्पि कर रहे हो तो यह जान लें कि शंकर मनमान्चित फल प्रदान कर रहे हैं शिक्फ फल प्रदान कर रहे हैं कि महाराज है कि बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर हाथ में एक बेलपत्र का पत्ता रखकर आप पंचाक्छर मंत्र नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय या श्रीशिवाय नमस्टुब्यम या महामर्त्यूंजे मंत्र का इस्मन कर रहे हो पर डंडी का भाग अपनी ओर बेलपत्र की बीच वाली पत्ति का भाग बीच वाली उंगली की ओर रखकर अगर आप इस्मर्ण कर रहे हैं और अपनी काम ना करकर बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर उस पत्ते को सम्मुख रखकर बावा से विने करकर एकान्त में उस बेल पत्री के ब्रक्ष की च्छाओं में बेल पत्री के ब्रक्ष की च्छाओं आप काम ना करकर उस पत्ते को शंकर भगवान के उपर समर्पित कर रहे हैं तो ये जान कर रखें कि पारवती और शिव का मिलन करवा रहे हैं और अपनी मनवान चित्फल काम ना पूर्ण करवा रहे हैं क्योंकि शिव और पारवती का जब मिलन होता है शंकर पारवती जब एक दूसरे के सम्मुख में होते हैं शिव और पारवती जब एक दूसरे के सामने अपने बच्चों के कारण एक दूसरे के सम्मुख में आते हैं तो उनके चेहरे पर परसनता का भाव आ जाए फल मनवांचित फल की कामना आप जिस कामना के लिए कर रहे हैं विभा के लिए नोक्री के लिए सर्विस के लिए वेपार के लिए रोगमुक्ती के लिए आप जिस कामना से कर रहे हैं महादेव जो व्यक्ति पत ब्रश्ट हो जाए जैसे मदीरा के नशे में पढ़ गया कहीं जुए में पढ़ गया कहीं मान सहार में पढ़ गया कहीं वैसन में पढ़ गया कहीं गलत काम में अगर कोई जा रहा है तो श्रम वहिश्वर महादेव के नाम से काली तिल भगवान शि तिल को वापिस उठा कर ले आते हैं उसी काली तिल को जो मदिरा का नशा करने वाला होता है या जो गलत वैसन में डूबा हुआ होता है उसको वो सुभा के समय अगर नहीं खाता तो भोजन के साथ उसको दिया जाए शरंभेश्वर महादेव एक बेल पत्री का भी बहुत मदिरा पीने वालों के लिए मानसाहर वैसन में जूए में पेश्यवर्ती में पर नारी में गलत जगहा पर जो डूबे रहते हैं उनके पहले की कथा में उसका भर्णन किया है बेल पत्री का शरंभेश्वर महादेव एक बार सब बोलेंगे कौन से महादेव शरंभेश्व भड़र महादेव फिर जमके बोलो एक बाद सरม हे हमारे घर में चीन महादेव का हमें शर्णागती लेना चाहिए शरंभेश्वर महादेव का हमदिर का मंदिर मिलेगा हम का पूजन करने जाए कई नहीं नहीं जाना तुमारे घर के पास में जो संकर जी का मंदिर है वहीं जाओ उसी देवाले में उसी मंदिर में जाओ स्रमभेश्वर महादेव के नाम से जल चड़ाना प्रारम करेंगे वो जल जो गलत संगत में पड़ा हुआ उसका आचमन कराना प्रारम करेंगे अपने आप उसकी दीरे दीरे भुद्धी सुधरना प्रारंबो हो जाएगी ऐसा श्रमभेश्षुर महादेव का है